आयुर्वेद समाधान में आपका स्वागत है दोस्तो आप लोग हमारा चैनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तो हम जो नुस्खे बताते हैं वो वैद्यों की राय के मताविक होते हैं इसलिए आप लोग आज ही हमारा चैनल सब्सक्रा पॉपकॉर्ण के बात कर रहे हैं, पॉपकॉर्ण भारत के लिए नया नहीं है, बलकि यहां के गाउं में सालों से मकई का भूजा बना कर लगातार खाया जाता रहा है, जिसे आज लोग पॉपकॉर्ण के नाम से जानते हैं इसलिए आज हम आपको बताएंगे पॉपकॉर्ण खाने के इतने सारे फायदे जिनको सुनकर आप चौक जाएंगे पॉपकॉर्ण फाइवर से भरपूर और पाचन शक्ती के लिए बेहद ही मददगार साबित होता है बलकि ये डायविटीज के रोगलियों के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है तो आईए विस्तार से इसके फायदों के बारे में हम जान लेते हैं नमर एक ये वजन पर कंट्रॉल करता है यदि आप पॉपकॉर्ण का लगातार सेवन करते हैं तो आपको बहुत जल्दी भूग नहीं लगती आप बार बार खाने से बच्छते हैं जिससे आपका वजन नहीं बढ़ता इसके अलाबा इसमें बहुत ही कम कैलोरी होती है जो वजन को बढ़ने नहीं देती अगर आप पॉश्टिक आहार के साथ डाइटिंग करना पसंद करते हैं तो आपके लिए पॉपकॉर्ण बहुत ही अच्छा है इसका बिना नमक के साथ नियमित सेवन करना चाहिए जी हाँ दोस्तो हम रिपीट कर रहे हैं इसका बिना नमक के साथ नियमित सेवन करना चाहिए ये कम कैलोरी के साथ शुगर फ्री और फैट फ्री वी होता है ये पाचन तंत को मजबूत रखता है दोस्तो 90% बिमारियां हमारे पेट से होकर गुजरती हैं अगर पेट स्वस्त है तो आप स्वस्त हैं पेट को सेहत मन बनाने के लिए पाचन शक्ती को मजबूत होना बहुत ही जरूरी है इसके लिए आपको उच फाइवर सामगरी लेनी चाहिए आप पॉपकॉर्ण का सेवन कर सकते हैं फाइवर से भरपूर पॉपकॉर्ण आतों की मास पेशियों के लिए सही माना जाता है दोस्तों ये कॉलेस्टरॉल में बहुत फायदे मंद माना जाता है शरीर में कॉलेस्टरॉल का अगर संतुलन बिगड जाता है तो कई सारी बिमारियों का खत्रा होने लगता है शरीर बेहतर तरीके से काम करें इसके लिए कॉलेस्टरॉल को सामानने रखना बहुत जरूरी है पॉपकॉन का सेवन करने से अतिरिक्त कॉलेस्टरॉल को कम किया जा सकता है ये त्वचा के लिए भी बहुत फायदे मंद है यदि पॉपकॉन खाना पसंद है तो आप इसे नियम तरूप से खाईए इसमें मौझूद एंटि आक्सिडेंट आपकी त्वचा को स्वस्थ रखते हैं इस बात का दिहान दीजिए कि इसमें ज्यादा नमक ना हो दोस्तो ये डाइविटीज के रोगलियों के लिए बहुत फायदे मंद है डाइविटीज के रोगलियों को पॉपकॉण का सेवन करना चाहिए आज डाइविटीज ये कैसी बिमारी बनती जा रही है जिससे मरीजों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है पॉपकॉण में मौझूद फाइवर नकेवल शरीर के भीतर बलड शुगर पर बहुत अच्छा प्रभाप डालता है बलकि इंसुलिन के स्तर को नियमित भी रखता है दोस्तो जाना आपने पॉपकॉण के कितने सारे गुण है पॉपकॉण खाने में बहुत अच्छा लगता है लेकिन दोस्तो आपको थोड़ा सा ध्यान देना जरूरी है कि आप उसमें नमक ना लें कोशिश करें कि उसमें नमक ना हो और अगर आपके पॉपकॉण में नमक नहीं होगा तो वो आपको ज्यादा फाइदा पहुचाएगा दोस्तो आईरवेट समाधान जीवन जीने की एक पद्दती है जिसमें बताएगे नुस्के वैद्यों की राय के मताबिक होते हैं जीवन को नीरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेयर कीजिए आईरवेट समाधान क्योंकि आईरवेट समाधान है हर रोग का निदान